Namaskar doston, आप सभी का अपने चैनल पर एक नई video के साथ फिर से स्वागत है। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आप पुलिस विभाग से character certificate बनवाना चाहते हैं अपनी जॉब के लिए, या फिर आप सीएससी सेंटर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, या फिर किसी अन्य कार्य हेतु आप अगर character certificate बनवाना चाहते हैं पुलिस विभाग से, तो आप कैसे बनवा सकते हैं, उसका प्रोसेस क्या है, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सारी जानकारी हम आपको इस video में देने वाले हैं। आप चाहें तो गूगल पर जाकर के upcop साइट पर जाकर के अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप प्ले स्टोर से upcop ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहां से अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की इस video में हम आपको upcop ऐप से कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं वह प्रोसेस बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और upcop ऐप डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सर्विस का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कई सारी सर्विसेज आ जाती हैं, character certificate, domestic help verification, ऐसे आपके सामने चार से पांच सर्विसेज जो आपको दी जाती हैं पुलिस विभाग की ओर से, जिसको हम अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। यहाँ पर देख सकते हैं हर एक सर्विस का जो हमें फी सबमिट करना होता है पचास रुपये सबमिट करना होता है। तो हमें character certificate apply करना है, तब हमें यहाँ पर character certificate के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लॉगिन करने के लिए हमें बोला जा रहा है फर्स्ट टाइम, क्योंकि हमारा अकाउंट अभी क्रिएट नहीं हुआ है। तो सबसे पहले हमें अपना अकाउंट को क्रिएट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डोंट हैव एन अकाउंट, हमारे पास कोई अकाउंट नहीं है। तो सबसे पहले हम साइन अप पर क्लिक करेंगे। अकाउंट को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं, अकाउंट को क्रिएट करने के लिए यहाँ पर अपना नाम को एंटर करना होगा। उसके बाद आप जेंडर आपको सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको ईमेल आईडी एंटर करना है, फिर यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है, फिर पासवर्ड, फिर आपको पासवर्ड कंफर्म कर देना है। उसके बाद आपको देन सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा, तो ओटीपी को आपको एंटर करके वेरीफाई कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर लॉगिन करने के लिए देन हमें यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को एंटर करना है। यहाँ पर हम लॉगिन वाया ओटीपी कर सकते हैं या फिर पासवर्ड द्वारा। यहाँ पर हमने अपना सबसे पहले मोबाइल नंबर को एंटर करना है, उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से हमें ओटीपी को एंटर करके वेरीफाई करना है।
यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन आ गई, इनको आपको पढ़ लेना। यहाँ पर देख सकते हैं आवेदक के चेहरे का हाल ही का पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड होना चाहिए, यानी कि आपका हाल ही करंट का जो है फोटो होना चाहिए जो कि आपको अपलोड करना होता है। यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन शुल्क जो आपको लगने वाला है पचास रुपये निर्धारित है। और यहाँ पर देख सकते हैं आवेदक जिसका सत्यापन होना है का वर्तमान पता व स्थायी पता उत्तर प्रदेश का होना चाहिए। आपका स्थायी पता या फिर अस्थायी पता दोनों आपका उत्तर प्रदेश का होना चाहिए, तभी आप इस character certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर रिक्वेस्ट, यहाँ पूछा जा रहा दो ऑप्शन है, जनरल या फिर कॉन्ट्रैक्टर। आप पर्सनल के लिए अगर यूज करने के लिए अगर बनवा रहे हैं character certificate तो आपको यहाँ पर जनरल का ऑप्शन चूज़ करना है।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा, फिर आपकी ईमेल आईडी भी आ जाएगी जो आपने पहले से जो है साइन अप के समय इंटर की थी। उसके बाद आपको अपना फादर नेम इंटर करना होगा, उसके बाद आपको अपनी एज को इंटर करना होगा, फिर इसके बाद जेंडर आपने पहले ही फिल कर लिया था। उसके बाद आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस इंटर करना है, डिस्ट्रिक्ट इंटर करना है, फिर आपको पुलिस स्टेशन कौन सा है वो आपको इंटर करना है, आप कितने दिनों से रह रहे हैं जहाँ पर आपका परमानेंट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। उसके बाद आ जाएगा do you have any criminal record और any criminal proceeding against you और योर फैमिली, यानी कि आपके अगेंस्ट या फिर आपके फैमिली के अगेंस्ट कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड है या नहीं है, तो उस पर आपको यस और नो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर अगर नो है तो आपको नो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपना latest passport size photo upload कर देना है। उसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको सारे फॉर्म को फिल करना है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं आपको एक रेफरेंस नंबर दे दिया जाएगा, तो आपको रेफरेंस नंबर को जो है रख लेना है। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं ऑप्शन आ गया प्रोसीड फॉर पेमेंट। यहाँ पर हमें सबसे पहले पेमेंट करना होगा, तो प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक कर देंगे।
आपको अपना पेमेंट का प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। आप net banking, credit card, debit card या फिर यूपीआई के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। आप किन्हीं माध्यमों से पेमेंट को कंप्लीट कर लेंगे और आपको वहां पर अपना रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आपका प्रोसेस कंप्लीट होता है। सारा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जैसे पेमेंट कर देते हैं तो आपको पहले ही जो रेफरेंस नंबर मिल जाता है। अगर आप स्टेटस चेक करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपको search your application status and download इस पर क्लिक करना है। अपने स्टेटस को चेक करने के लिए टाइप ऑफ सर्विस के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर आपको character certificate जो है ऑप्शन चूज़ करना है। उसके बाद आपको ईयर जो है चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको सर्च कर देना है। इस तरह से आप सर्च कर सकते हैं या फिर आप सर्विस जो रिक्वेस्ट नंबर मिलता है उसे एंटर करके आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सर्च कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने दो प्रोसेस किए थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा प्रोसेस हमारा पूरी तरह से कंप्लीट हो गया था। इस तरह से आपको अपना सर्च कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारा जो वेरिफिकेशन होना कंप्लीट नहीं हुआ है, तो अभी वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही आगे का प्रोसेस होगा। जैसे ही अन्य जानकारी होती है हम आपको दूसरी वीडियो में बता देंगे कि कैसे हमारा प्रोसेस कंप्लीट हुआ। इस तरह से आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।